इस वीडियो में आज हम आपको FPO में जो है FPO की सदस्यता एबं उसके सदस्यों के मताधिकार वोटिंग पावर से संबंदित जो प्रावधान है कंपनी अधिनियम 2013 के अंतरगत उनित से आपको आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपगत कराएंगे तो चलिए सुरू करते हैं तो देखिए एक FPO जो होती है इसमें एक तो कोई इंडिविज्वल व्यक्ति मतलब कोई व्यक्ति जो उत्पादक है प्रोडूसर है इसके अलाबा एसी संस्था या कोई प्रोडूसर इंस्टिउशन जो फार्मर्स के किसानों के हिद के लिए कारे कर रहा है तो एसे प्रोडूसर इंस्टिउशन या इंडिविज्वल व्यक्ति मिल के भी प्रोडूसर कंपनी की स्थापना कर सकते हैं या सदस हो सकते हैं तो एक FPU में एक individual वेक्ती भी सदस हो सकता है और एक कोई producer institutions मतलब कोई किसान उत्पादक संस्था है कोई किसानों की तो वहां भी सदस के रूप में नियुक्त हो सकती है और वहां स्वयम भी producer company के स्थापना कर सकती है तो इसके बाद हम देखते हैं कि जो FPU के सदस होते हैं उनके मत अधिकार से संबंदित क्या प्रावदान है तो देखिए जहां पे individual member FPU के सदस हैं तो एसी स्थिती में जो voting right है जो मत अधिकार है वहां सभी सदस्यों को समान रहेगा मतलब सभी वेक्ती को एक ही vote या एक ही मत डालने का अधिकार होगा FPU के प्रत्यक वेक्ति को चाहे उसकी share holding कितनी ही क्यों ना हो यह अलग मेंटर है ठीक है यह उसमें माहिने नहीं रखाएगा मतलब जो भी member है उसकी share holding भले 5%, 10%, 20% हो लेकिन उसका जो है voting power एक ही रहेगा single vote power इसके लाबा एसी FPU जिसमें उसके सद से producer institution है तो एसी स्थिति में जो है producer institutions हैं जो FPU के सदस हैं उनका जो वैपार में FPU के जो वैपार में जिस अनुपात में उनकी भागिदारीता रहेगी उनका company के producer company के business में participation रहेगा उसके आधार पे जो है उनके जो है मत अधिकार निर्धारित होगा ठीक है जो भी पिछले financial year का आपके audited account रहेंगे उनके अधार पे उनका participation participation decide होगा उसके आधार पे उन्हें मत अधिकार प्रधानों पर आप होँगे ठीक है इसके बाद हम बात करते हैं यदि किसी FPU में individual व्यक्ति भी और कोई producer institutions भी सदसे हैं तो एसी स्थिती में जो FPU के सदसे हैं उनको जो मत अधिकार रहेगा वहाँ single vote का याने एक ही मत डालने का एक व्यक्ति को अधिकार रहेगा मतलब जो प्रतिक सदसे जैसे financial institution है और 10 मेंबर हैं तो 10 लोग एक एक वोटी डाल पाएंगा और financial institution भी जो है एक ही वोट डाल पाएगा तो इस तरीके से उनके मत अधिकार रहेंगे मतलब financial institution और individual व्यक्ति मिलके अगर एक बनाते हैं तो ऐसी स्थिति में भी उन्हें जो मत अधिकार हैं समान रहेंगे मतलब सभी व्यक्ति को एक वोट डालने का अधिकार होगा ठीक है इसके आगे जो इसमें प्रावधान है दोस्तों उसके अंतरगर जो है कि इसके अलावा FPU का जो Article of Association रिता है उसमें या उसमें जो है सदस्यों की सदस्यता पर कुछ मानकों या कुछ निर्धारित कुछ नियमों के आधार पर सदस्यों की सदस्यता को स्थिर या डिटें किया जा सकता है ठीके दोस्तों एवं इसके अलावा कंपनी के Article of Association में सदस्यों के द्वरा किस रिती से अपने मतदिकार का प्रयोग किया जाएगा इससे संबंदित प्रावधान भी कंपनी के Article of Association में रह सकते हैं तो उन्ही के आधार पर जो है किसी सदस्य धर्स्यता से रोका जाएगा एवं मतदिकार का उपयोग की प्रक्रिया जो AOA में दियोगी उसके माध्यम से ही मतदि डालने का कार उसी प्रक्रिय के मार्दम से सदस्य द्वारा किया जाएगा. इसके इलावा, यदि प्रेडूसर कमपनी को उसके आर्टिकल आफ अशोशीेशन द्वारा आथोराईस किया जाता है, तो एसी इस्थीती में किसी एक्टिव मेंबर पे, कोई एक्टिव मेंबर जो होते है ऑफपीयों के उनके मतधिकार पे रोक लगाई जा सकती है किसी भी जेंरल Carl awesome ये जेंरल मिटिंग में अगयłe मतलब जो कंपनी के active member है उनकी जो सदस्यता है उनको जो voting जो बोटिंगusement the दिया गया है उसमें यदि कंपनी के A.O.A. में जो परतिबंध दिएंगाए हैं, उन परतिबंदों का पालं करते हुए उनके आधार पे you member की जो हे मतधीकार को रोखा जा सकता है, किसी भी साधारन साबा में जो company की साधारन सोगा होती है, उसमें you member को मत अधिकार देने से रोका जा सकता है ठीक है दोस्तों इसके बाद कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसका प्रोडूसर कंपनी के व्यपार में कोई इंट्रेस्ट जो से कॉणफिक्ट हो मतला उसके जो हिध है उससे कंपनी का व्यवसाय है उसको कोई प्रभाव पड़ता है तो ऐसा व्यक्ति कम्पनी का मैंबर नहीं रहेगा ठीक है आlles दिन भी वहाँ उसका इंट्रेस्ट कॉंफिलिक्ट हो जाता है उस दिन से वहां व्यक्ति एफपी ओ का सधस नहीं रहेगा ठीक है दोस्तों इसके अलावा यदि कोई वेक्ती ने जब सदस्तिता ली थी FPO की उस टाइम उसका इंट्रेस्ट कॉन्फ्लिक्ट नही था प्रोडूसर कंपनी के वेपार से उससे मतलब उसके हिट से कोई प्रभाव नही था कंपनी के वेपार से और उसके सदस्य बनने के बाद किसी भी समय उसका हित जो है वो कॉन्फलिक्ट हो जाता है तो एसी इस्तिती में उसकी सदस्यता आर्टिकल और अशोशेशन के प्राफधानों के अनुसार समाप्त कर दी जाएगी तो इस वीडियो में दोस्तों हमने देखा कि FPU की सदस्यता से संबंदित एवं उसके मतदिकार से संबंदित क्या प्राफधान है यह दि हमारा वीडियो में जो आपको जानकरी दी गई है आपके लिए उप्योगी हो मैं पून हूँ तो अन लोगों तक इसे पहुँचाने के लिए वीडियो को लाइक करें सेर करें एवं आगे नए वीडियो को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों